नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, सीईटी भर्ती 20 ग्रुपों से संबंधित बहुत बड़ी समस्या 6 सितंबर आर या पार, आखिर क्या वजह है? दोस्तों, यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से ज़रूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। और आपके पास जितने भी ग्रुप है, सभी ग्रुपों में इस वीडियो का लिंक शेयर करें ताकि ये बात उन लोगों तक पहुँच सके जिनका सरकार से किसी न किसी प्रकार से संबंध है या फिर हमारी बात को किसी न किसी प्रकार से सरकार तक पहुँचा सकते हैं। तो इस वीडियो को इतना फैलाओ कि ये बात सरकार तक ज़रूर पहुँच जाए। अब हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं कि आप सभी को पता है कि बीस ग्रुपों से संबंधित जो मामला कोर्ट में चल रहा है, क्या मामला चल रहा है, कोर्ट ने बीस ग्रुपों के दोबारा एग्जाम लेने के लिए बोल दिया है। ये चीज़ें आप सभी को बहुत अच्छे से पता है। फाइनली जो निचोड़ निकला हुआ है वो क्या है, बच्चों ने दोबारा से रिव्यू फाइल लगाई थी और 6 सितंबर को इसकी अगली सुनवाई होने वाली है। और इसके अंदर क्या करना है, अगर सरकार HSSC या फिर एजी ऑफिस से जो रिप्लाई फाइल का एफिडेविट है वो दायर कर दिया जाता है तो हमारा जो फैसला है उसके ऊपर जज साहब कुछ ना कुछ अपना एक्शन ले सकते हैं, कुछ ना कुछ फैसला सुना सकते हैं। और अगर सरकार रिप्लाई फाइल नहीं करती है तो इसके ऊपर कोई भी एक्शन नहीं होने वाला है। सीधी सीधी क्या होगा, नेक्स्ट डेट मिलेगी और इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता है। ज़्यादा आप भी सब समझदार हो, ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। अगर अगली डेट मिलती है, लंबी डेट मिलती है तो आगे क्या हो सकता है ये भी आप सभी को बहुत अच्छे से पता है। कल को कौन सी सरकार बने, कौन सी रहे, सेम सरकार आए, दूसरी आए, कौन सी सरकार कौन सा एक्शन ले, ये आप सभी को बहुत अच्छे से पता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि युवाओं को एक एक दिन निकालना बहुत मुश्किल हो रखा है। टेंशन इतनी ज़्यादा है, टेंशन में नौकरी करें या फिर इन चीज़ों के बारे में जो है ट्विटर तक अभियान चलाएं, कभी कुछ करें, कभी सरकार से मिले, कभी कुछ करें। मैं सरकार से या फिर जो सरकारी कर्मचारी या HSSC या फिर जो भी सरकार के संबंध में जो भी है उनसे रिक्वेस्ट करूंगा, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगा कि या तो आप इसका जो रिप्लाई फाइल है उसको दायर कर दें या फिर मीडिया के सामने या किसी न किसी तरीके से ट्विटर के माध्यम से या किसी न किसी माध्यम से ये ज़रूर बता दें कि कब तक रिप्लाई फाइल करने वाले हैं और आखिर क्या वजह है जो आप रिप्लाई फाइल नहीं कर रहे हैं। देरी का कारण भी बताएं ताकि युवाओं को किसी न किसी प्रकार से संतुष्टि मिल सके। फिलहाल युवा सब पूरा पूरा युवा टेंशन में है और इससे नेगेटिव माहौल भी बन रहा है और नेगेटिव माहौल से आपको पता है आपका वोट बैंक है उस पर भी बहुत बड़ा असर पड़ रहा है। आपका जो भी प्लान है आप मीडिया के सामने आकर या ट्विटर के माध्यम से या जैसा भी आपको सही लगे उस तरीके से युवाओं के साथ शेयर करें ताकि सबको पता चल सके कि हमारा काम कब तक होने वाला है और कैसे होने वाला है।
और पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ये भी कंफर्म हो जाए। फिलहाल अगर सरकार की तरफ से इसका कोई भी जवाब नहीं मिल रहा है तो सारे युवा नेगेटिव है और सबको ऐसा लग रहा है कि इसके ऊपर कुछ भी नहीं होने वाला है और सभी यही सोच रहे हैं कि आने वाले दो चार छः महीने की हमारी नौकरी है, उसके बाद तो फिर पता नहीं क्या हो सकता है, दोबारा पेपर होगा उसमें क्या पता किसका सिलेक्शन हो किसका ना हो। दो दो पेपर दे के युवाओं ने बहुत ज़्यादा मेहनत करके नौकरी को हासिल किया है, तो इसका जो है फल युवाओं को मिला हुआ है, तो ये एज इट इज़ बरकरार रहना चाहिए। मैं तो यही चाहता हूँ। बाकी जो भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं, आपकी इसके बारे में क्या राय है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपने वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।